हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी Aloo bhujiya. तो आज मैं बाज़ार जैसी आलू भुजिया घर पर बनाने वाली हूँ और इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाने वाली हूँ। आप इस भुजिया को एक एयर टाइट डब्बे में भर के रख सकते हैं, ये बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होती है। तो आइए दोस्तों, इसे बना लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने तीन उबले हुए आलू लिए हैं और इनको मैंने छील लिया है और उसके बाद इसे अच्छे से ठंडा कर लिया है। जब ये ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें ग्रेट करेंगे। और आलू को उबालते वक्त भी ध्यान रखना है कि आलू को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, इसे लगभग 80% के लिए ही उबालेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। इसमें आलू के टुकड़े नहीं रहने चाहिए। फिर इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और साथ में डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो ये मैंने एक छोटा चम्मच डाला है। आधा छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। और अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच तेल। और अब हम इन सभी चीज़ों को आलूओं के साथ मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हमें क्या करना है, हथेलियों की सहायता से रगड़ते हुए इसे अच्छे से मसलना है। तो लगभग एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे से मसल लेंगे ताकि अगर इसमें कोई भी लम्स वगैरह हो तो पूरी तरीके से निकल जाए। तो मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है और अब जो हमारा आलू का मिक्सचर है ये पूरा अच्छी तरीके से स्मूथ हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे बेसन। तो बेसन ऐसे नहीं डालना है, हमें छान के डालना है। तो इसके लिए मैंने छलनी ली है और इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप बेसन। बेसन को छान कर डालने से ये होगा कि जो भी बेसन में लम्स वगैरह होते हैं वो छलनी में ही निकल जाते हैं और इससे आलू के साथ मिक्स करने में आसानी होती है। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है क्योंकि अगर मैं बेसन ज़्यादा ले लूँगी तो आलू का टेस्ट नहीं आएगा। आज हम आलू भुजिया बना रहे हैं इसलिए मैंने बेसन की मात्रा इसमें कम रखी है। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया और बेसन काफ़ी हाथों में चिपक रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें तेल डाल दिया और उसके बाद मैं इसे अच्छे से मसल ले रही हूँ। एक बार बेसन मिक्स करके आप हाथ धो लीजिए, उसके बाद हाथों पर तेल लगा के फिर मसलिए, फिर ये बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। तो अब ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा था और मैंने इसे अच्छे से मसल भी लिया है। और अब मैंने ये भुजिया बनाने का सांचा लिया है। तो इसमें से सबसे छोटे छेद वाली जो जाली है वो लेंगे और इसे लगा देंगे और उसके बाद इसको हम चिकना कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से चिकना कर लिया है और अब हम इसमें आलू और जो बेसन वाला मिक्सचर है वो इसमें डालेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, इस मिक्सचर में से थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेंगे और इसे लंबा रोल करेंगे और अब हम इसे सांचे के अंदर डाल देंगे। और सांचे में डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से बंद कर लेंगे।
तो मैंने इसे बंद कर लिया है और अब हम गरम तेल में इसे डालेंगे। तो तेल हमारा मीडियम गरम होना चाहिए और डालते वक्त गैस की फ्लेम को लो कर लेंगे और इसे इस तरीके से घुमाते हुए डालेंगे। थोड़ा संभल के डालना है क्योंकि जैसे ही हम तेल के अंदर डालते हैं बहुत तेज़ी से भाप ऊपर की तरफ आती है, इससे हाथ जलने का डर रहता है, इसलिए थोड़ा ऊपर से ही डालना है और गैस की फ्लेम को लो रखना है। और जब हम डालते हैं तो इसमें बहुत सारा झाग बनता है, तो उस समय हमें इसे टच नहीं करना है। जब झाग ख़त्म हो जाए तब हम इसे पलट कर फिर तलेंगे। तो अब इसके झाग ख़त्म हो गए थे इसलिए मैंने इसे पलट दिया है। पलटने के बाद जब इसका कलर हल्का हल्का सा चेंज हो जाए और ये हल्का क्रिस्पी हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। अभी ये गर्म है इसलिए आपको बहुत क्रिस्पी नहीं लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही ठंडा होगा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। और दोबारा भी हम इसी तरीके से इसे गरम तेल में डाल देंगे और जब झाग ख़त्म हो जाएंगे तब हम इसे दूसरी साइड से पलट कर हल्का ब्राउन होने तक तल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे ब्राउन नहीं करेंगे। तो अब ये हल्का ब्राउन हो चुका था तो मैंने इसे निकाल लिया है और इसी तरीके से हमें सभी को तल लेना है। आप देख सकते हैं कि तीन आलूओं में बहुत सारी आलू भुजिया घर पर बनकर तैयार हो गई है। घर पर बनाई हुई आलू भुजिया बहुत सस्ती पड़ती है, आप बाज़ार से लोगे तो ये बहुत ही ज़्यादा महंगी आती है और घर पर बनी हुई आलू की भुजिया का टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। और आपको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। आप इसे एक डब्बे में स्टोर करके पंद्रह से बीस दिन के लिए रख दीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।